आए दिन किसानों की समस्याएं अखबार और न्यूज़ चैनल्स में हमें देखने और पढ़ने को मिलती है, जिससे हमें किसानों की बदहाली का पता चलता है, जहां किसान शासन और प्रशासन से पीड़ित होता है। लेकिन आज हम आपको ऐसे किसान की समस्या से रूबरू करवा रहे हैं जो किसान शासन प्रशासन से पीड़ित ना होते हुए एक किसान से ही पीड़ित है। आज जिस किसान की बदहाली से आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं, उनका नाम परशुराम कृष्णा जी मालखेड़े, उम्र 70 साल है। nagpur शहर से 32 किलोमीटर की दूरी पर पोही गांव है, जहां परशुराम मालखेड़े का खेत है, जहां कुछ सालों पहले गवर्नमेंट के जीआर के अनुसार सामुदायिक कुआं बनाया गया। उस कुएं का पानी आसपास के खेतों की फसल को दिया जाता है, लेकिन एक साल पहले कवाले नामक किसान ने पीड़ित किसान मालखेड़े को फसल के लिए कुएं से पानी देने मना कर दिया। इतना ही नहीं, फसल में से ट्रैक्टर ले जाना, अपशब्दों का प्रयोग करना, जिससे परशुराम मालखेड़े का कहना है कि वे मानसिक तनाव से गुजर रहे हैं। साथ ही उनका कहना है कि एक्सीडेंट होने से वे पहले ही शारीरिक रूप से असहाय है।
हाँ, मैं पोही, पोही गोंडखैरी यहाँ रहता हूँ और मेरी खेती 1956 से है यहाँ पे। और अभी क्या, हम ये वो कि जब खेती करने के लिए आए तो हम लोग उसके घर गए थे, क्या मुझे हम पानी दो दो खेत में, तो उन्होंने क्या किया, हाँ बोले, और बाद में दोबारा गए हम लोग तो बोले हम पानी नहीं देंगे। और ये हमारे लोगों को ल-, लड़के लोगों को कुछ भी पता नहीं है क्या इसके बारे में क्या करना है करके, तो सब खेती की मालूमात मुझे है, क्या क्या करना चाहिए, कुछ कैसा रहना चाहिए वगैरह। तो उन्होंने कुछ रिफ्यूज़ किया पानी के बारे में। तो अभी क्या है, बाजू में खेत है हमारा, वो अभी एक दो साल, दो साल हो गए उसने लिया तो, और वो क्या बोलता है, क्या पानी नहीं दूंगा। और हमारे वहाँ फालतू के कंपनी कर रहा, मैं खेत में से दो तीन बार ट्रक ले, अ, ट्रैक्टर ले गया, तो उससे हमारा, अ, जो अदरक है लगाया हुआ, अ, तो उसका ये हुआ यानी काफ़ी नुकसान हुआ। अ, और दोबारा एक बार यहाँ से भुईमुंगो है ना, वहाँ से भी वो ये लेके गया था। हाँ, तो उसको वजह से हमारा काफ़ी नुकसान हुआ। बाद में उसने क्या किया, हमारी पुलिस मोहपा पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट किया कि ऐसा ऐसा करके, हमें हमेशा के लिए थोड़ी पानी लेते थे उसके पास से, सिर्फ एक दो बार पानी लेते थे, इसलिए उन्हें काफ़ी परेशान कर रहा वो।
ह्या सरकारी विहिरीचं पाणी सामुदायिक त्या विहिरीच्या तीन कास्तकार पाणी घेत होते. हे मी आम्ही सरंत पा आम्ही ह्या गावाचेच आहो, जन्मभूमी आम्ही पूर्णपणे पूर्णपणे आम्ही पाहिलं आहे. <clears throat> तीन कास्तकार, परसराम मालखेडे, तुकाराम मुसरे आणि लक्ष्मण नागपुरे.
माझी जन्मभूमीच आहे पोही. हे कारण काय, हे शेती पहिले यांना शेती मिळाली भोंगाळेकडून पहिले, आणि त्यांना ह्या मुसळेला आणि यांना आपला परसरामजी माळखेडेला. ह्या मग त्याच्यानंतर सामुदायिक विहीर झाली. सर्वांना पाण्याची जरूरत आहे गावासाठी बी ह्या वा वावरासाठी आपल्या बाजूबाजूच्या वावरासाठी बी. तर तुकाराम मुसळेनं वावर विकलं ह्या गणवीरला आणि गणवीरनं वावर विकलं आहे आपल्या कपाळेला. तर कपाळेचं म्हणणं आहे का माझीच विहीर आहे. पण हे परसराम माळखेडीची बी विहीर आहे आजूबाजूच्या चार कास्तकाराची विहीर आहे आणि गावाची बी विहीर आहे. हे एवढं बोलून आपण सांगू शकतो.
बुजुर्ग किसान मालखेड़े का कहना है कि वे इन दिनों शारीरिक और मानसिक परेशानियों का सामना कर रहे हैं। अगर खेत से जुड़ी समस्या जल्द से जल्द हल हो तो कुछ हद तक उन्हें राहत मिल सकेगी। साथ ही उनका कहना है कि इसकी शिकायत भी संबंधित पुलिस थाने में की गई है, लेकिन कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। जो समस्या है वो वैसी ही है। उन्होंने प्रशासन से अपील की कि इस मसले को हल किया जाए। एक असहाय बुजुर्ग किसान अपनी समस्या तकलीफें लेकर दर दर न्याय मांग रहा है। अब देखना होगा कि बुजुर्ग की समस्या कब तक हल होती है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.